आपातकाल के 45 वर्ष पूरे होने पर पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। बृजमोहन ने कहा कि 25 जून को देश ने आपातकाल की 45वीं जयंती मनाई है। आपातकाल में सबसे ज़्यादा भुक्तभोगी यदि किसी पार्टी के रहे हैं तो वह है जनसंघ और आरएसएस के लोग। 25 जून 1975 को कांग्रेस की सर्वशक्तिमान नेता इंदिरा गांधी ने देश में विरोध का स्वर देखा, जेपी आंदोलन देखा, इलाहाबाद हाईकोर्ट के निर्णय देखे। कांग्रेस उस जमाने में भी एक परिवार के इशारे पर चलती थी, आज भी चलती है। उन्नीस में आज़ादी मिली थी, देश में लोकतंत्र स्थापित किया गया था, लेकिन इंदिरा गांधी ने लोकतंत्र की हत्या कर दी थी। नेताओं को जेलों में ठूस दिया गया था। छत्तीसगढ़ में भी ऐसे बहुत से नेता रहे जिन्हें जेल में डाल दिया गया। आपातकाल के 19 माह में कई परिवार उजड़ गए थे। लोकतंत्र के सेनानियों के लिए बीजेपी ने मीसाबंदी सम्मान निधि शुरू की थी, इसे कांग्रेस की सरकार ने बंद कर दिया था। हाईकोर्ट के निर्देश के बाद भी सरकार ने मीसाबंदी सम्मान निधि शुरू नहीं किया। आपातकाल के दौरान मीडिया पर अंकुश लगाया गया था। 3801 अखबारों को जब्त किया गया था। 327 पत्रकारों को जेल में बंद कर दिया गया था। इक्यावन विदेशी पत्रकारों की मान्यताएँ छीन ली गई थी। मीडिया के साथ जैसा व्यवहार किया गया था, आज चित मीडिया के साथ जैसा व्यवहार किया गया था, आज छत्तीसगढ़ में भी पत्रकारों के साथ ऐसा व्यवहार किया जा रहा है। इंदिरा गांधी ने स्वयं प्रधानमंत्री बने रहने के लिए आपातकाल लगा दिया था। ऐसे ही कांग्रेस में भी कभी सोनिया गांधी अध्यक्ष बन जाती हैं, राहुल हटाए जाते हैं और फिर राहुल को दोबारा अध्यक्ष बनाने के लिए जोर आजमाइश किया जाता है। जहां जहां कांग्रेस की सरकार है वहां वहां तानाशाही रवैया अपनाया जा रहा है। किसी तरह की कोई सुनवाई नहीं हो रही है। आज हम 45 साल पुराने इस काले इतिहास को इसलिए याद कर रहे हैं कि यदि कोई दोबारा ऐसा कृत्य करेगा तो जनता उसे सबक सिखा देगी।
जो लोग भी इतिहास को जानते हैं, इतिहास के विद्यार्थी हैं या देश के राजनीतिक इतिहास को जानते हैं, उनको मालूम है कि 25 जून 1975 को कांग्रेस की सर्वशक्तिमान नेता इंदिरा गांधी जी ने तंत्र की हत्या 25 जून 1975 को कांग्रेस की नेता इंदिरा गांधी ने की थी। उस समय सब राजनीतिक नेताओं को जेलों में बंद कर दिया गया। जयप्रकाश नारायण, मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण आडवाणी, के आर मलकानी, अरुण जेटली, जॉर्ज फर्नांडीज, नीतीश कुमार, सुशील मोदी, रामविलास पासवान, शरद यादव, राम बहादुर राय जैसे नेताओं को जेलों में ठूस दिया गया। तो सबसे ज्यादा आतंकित किया गया था। 25 जून की रात को समाचार पत्रों की बिजली की लाइनें काट दी गई थी कि दूसरे दिन ये समाचार देश के समाचार पत्रों में ना छपे।
इकतीस अड़तीस सौ एक अखबारों को जब्त कर लिया गया था, 3801 अखबारों को। 327 पत्रकारों को मीसा कानून के तहत जेल में बंद किया गया था। 290 सरकार को अगर गलत लगता है तो उसके खिलाफ सरकार कार्रवाई कर सकती है।